बच्चों, पिछले अध्याय में आपने पढ़ा है अवकलन, अवकलन के अनुप्रयोग। इस अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं समाकलन। अवकल गणित में जहाँ पर हम समाकलन में उस फलन को ज्ञात करते हैं जिसका अवकल गुणांक दिया गया हो। तो आइए हम आगे देखते हैं इससे संबंधित कुछ परिभाषाएँ और फिर इन प्रश्नों को हम आगे सरल करेंगे।
यदि d by d x of capital F of x equal to small f of x हो तो हम कैपिटल एफ ऑफ एक्स को समाकल, इंटीग्रल या प्रिमिटिव या फिर एंटी डेरिवेटिव कहते हैं। प्रतीकात्मक रूप से इसे integration small f of x d x equal to capital F of x ऐसा लिखते हैं। किसी फलन का समाकल ज्ञात करने की विधि को समाकलन कहते हैं। जब हमें फलन एफ ऑफ एक्स का समाकलन करने को कहा जाता है तो हम एफ ऑफ एक्स का समाकल ज्ञात करते हैं। जिस फलन का समाकल ज्ञात करना होता है उसे समाकल्य या इंटीग्रेंड कहते हैं। यहाँ स्मॉल एफ ऑफ एक्स समाकल्य है, जहाँ पर यह जो चिन्ह है यह समाकलन को निरूपित करता है और dx यह निरूपित करता है कि समाकलन x के सापेक्ष किया जा रहा है। X समाकलन चर या वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन कहलाता है। अब यदि c एक स्वेच्छ अचर या आर्बिट्री कांस्टेंट, अब यदि c एक स्वेच्छ अचर है जो विभिन्न मान ग्रहण कर सकता है, तो हम यह देखते हैं कि d by d x of capital F of x plus c equal to small f of x. चूंकि हम यह जानते हैं कि किसी अचर राशि का अवकलन शून्य होता है, अर्थात d by d x of c equal to zero, तो इससे हम यह लिख सकते हैं कि integration of small f of x d x equal to capital F of x plus c. स्पष्ट है कि किसी फलन का समाकल अद्वितीय नहीं होता है। वस्तुतः c को विभिन्न मान देने पर हमें स्मॉल एफ ऑफ एक्स के विभिन्न समाकल प्राप्त होते हैं। यही कारण है कि capital F of x plus c small f of x का व्यापक समाकल या जनरल इंटीग्रल या अनिश्चित समाकल कहलाता है। स्मॉल सी समाकलन अचर कहलाता है या फिर कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन भी कहते हैं। समाकलन अचर को प्रायः समाकल लिखते समय नहीं लिखा जाता है, परंतु यह सदैव मान लिया जाता है कि यह प्रत्येक अनिश्चित समाकल के साथ उपस्थित है।
समाकलन के मूलभूत प्रमेय या फिर फंडामेंटल थ्योरम्स ऑफ integration. इसमें तीन प्रमेय हैं, जिसका पहला प्रमेय का कथन है अवकलन व समाकलन की क्रियाएं एक दूसरे को अप्रभावित कर देती है, अर्थात d by d x of integration small f x d x equal to small f x. अब इसका प्रूफ देखते हैं। माना कि small f of x equal to d by d x of capital F of x, ये समीकरण एक है। तो समाकलन की परिभाषा से अगर हम समाकलन लगा दें तो ये integration small f of x d x equal to capital F of x मिलेगा। माना कि ये समीकरण दो है। समीकरण दो के दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर हमें मिल जाएगा d by d x of integration f x या f of x d x equal to d by d x of capital F of x equal to small f of x, और यही हमें सिद्ध करना था। अब चलते हैं दूसरे प्रमेय पर। इसका कथन है एक अचर व एक फलन के गुणनफल का समाकल उस अचर तथा फलन के समाकल के गुणनफल के बराबर होता है, अर्थात integration c into f of x d x equal to c into integration f of x d x, जहां पर जो c है यह एक अचर राशि है। इसका प्रमाण देखते हैं। D by d x of c into integration sign f of x d x equal to c d by d x of integration sign f of x d x. चूंकि c अचर राशि है, वह x से स्वतंत्र है, इसलिए ये d by D x के पहले आ जाएगा। तो इसे हम लिख सकते हैं प्रमेय एक की सहायता से equal to c into small f of x. तो इस प्रकार हमें मिल रहा है integration sign c into small f of x d x equal to c into integration sign small f x या f of x d x. तीसरा प्रमेय का कथन है दो फलनों के योगफल अथवा अंतर का समाकल। तो माना कि integration sign small f one of x d x equal to capital F one of x तथा integration sign small f two of x d x equal to capital F of two x.
अब ये दोनों समीकरणों पर हम अवकलन लगा देते हैं, तब हमें मिलेगा d by d x of capital F one of x equal to small f one x तथा d by d x of capital F two x f two of x equal to small f two of x. अतः d by d x of capital F one x plus minus capital F two of x equal to d by d x of capital F one of x plus minus d by d x of capital F two of x equal to small f one of x plus minus small f two of x. तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं integration sign small f one of x plus minus small f two of x d x equal to capital F one of x plus minus capital F two of x equal to integration sign small f one of x d x plus minus integration sign small f two of x d x. अर्थात दो फलनों के योगफल या अंतर का समाकल उन फलनों के समाकलों के योगफल या अंतर के बराबर होता है। तो व्यापक रूप में इसे हम n फलनों के लिए लिख सकते हैं। इसके पहले हमने जो सिद्ध किया है वो दो फलनों के योग या अंतर के रूप में था, और यदि इसे व्यापक रूप में लिखें तो कुछ इस तरीके से प्रदर्शित कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त यदि c1, c2, c3 up to c n यह अचर राशि हो तो उसे कुछ इस प्रकार लिखा जा सकता है।
प्रमाणिक समाकल। हम ये जानते हैं कि समाकलन जो है यह अवकलन की विपरीत क्रिया होती है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए हम कुछ महत्वपूर्ण फलनों का समाकल ज्ञात करेंगे। उसमें पहला सूत्र हम देखने वाले हैं, d by d x of x का power n plus one upon n plus one, इसका पहले हम अवकलन करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर जो n plus one है, n plus one जो है यह अचर राशि है, तो अचर राशि को हम बाहर निकाल लेंगे फंक्शन के बाहर, और ये हो जाएगा d by d x of x का पावर n plus one. इसका अवकलन आपको ज्ञात है, ये one by n plus one, x का पावर n का जो अवकलन होता है वो होता है n into x का पावर n minus one. इसका मतलब ये कि घात में जो पद है उस वह गुणा में आ जाता है और उसके घात में एक हम घटा देते हैं, तो ये प्लस वन और माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, ये n plus one अंश में है और हर में है, ये भी कैंसिल हो जाएगा। अंत में आपको मिल रहा है x का power n। It means d by d x of x का power n plus one upon n plus one equal to x का पावर n।
इस पद का या इस फलन का अवकलन करने पर यह मिल रहा है तो इसके विपरीत क्रिया अर्थात x का पावर n, x के सापेक्ष इसका जब समाकल ज्ञात करते हैं तो उसको इस तरीके से लिखते हैं, इसको समाकलन या INTEGRATION ऐसा पढ़ते हैं। तो INTEGRATION x का power n d x equal to x का power n plus one upon n plus one, where n is not equal to minus one. N का मान जब ऋण एक होगा तो ये जो हर है यह शून्य हो जाएगा और यह अनिर्धार्य रूप में परिवर्तित हो जाएगा। इसलिए ये जो फंक्शन है या फिर x का घात n का जो समाकलन है, इसका x का पावर n का समाकलन x का power n plus one upon n plus one होगा, जहां पर n का मान ऋण एक के बराबर नहीं होगा। तो इसी प्रकार वन बाई एक्स का यदि हम INTEGRATION करें तो ये आपको मिल जाएगा log x base e। जैसा कि आपको पता है कि d by d x of log of x base e ये वन बाई एक्स होता है। इसी प्रकार तीसरा सूत्र e का पावर x का समाकलन या समाकल, ये आपको e का पावर x ही प्राप्त होगा। A का पावर x dx का जो समाकल है ये मिलेगा a का power x upon log a base e। इसमें पांचवा सूत्र sin x का समाकल x के सापेक्ष ये मिल जाएगा माइनस कॉस एक्स। अगला सूत्र है कॉस एक्स का समाकल, ये आपको मिलता है sin x, sec square x का समाकल tan x, cosec square x dx का समाकल minus cot x, sec x tan x का समाकल sec x, cosec x into cot x इसका जो समाकल है ये आपको मिल जाएगा माइनस कोसेक एक्स और one upon square root over one minus x square इसका जो समाकल है ये आपको मिल जाएगा साइन इनवर्स एक्स या फिर ये माइनस कॉस इनवर्स एक्स के बराबर होता है। दोनों में से कोई भी हम उपयोग कर सकते हैं दिए गए प्रश्न के अनुसार। One upon one plus x square इसका समाकल ये आपको मिल जाएगा टेन इनवर्स एक्स या फिर माइनस कॉट इनवर्स एक्स। और अंत में देखते हैं एक और सूत्र, one upon x into square root over x square minus one, इसका समाकल होता है सेक इनवर्स एक्स या फिर माइनस कोसेक इनवर्स एक्स।
तो इन सूत्रों का उपयोग करके हम आगे दिए गए प्रश्नों को सरल करेंगे। जिस प्रकार की अवकलन के लिए कुछ मूलभूत या प्रमाणिक सूत्र थे, उसी प्रकार भी हम इसका उपयोग करेंगे। प्रश्न दिया गया है y equal to a x square plus b x plus c, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है या समाकल ज्ञात करना है x के सापेक्ष। तो इसे हम लिखते हैं I integration के लिए y दिया गया फलन है और x के सापेक्ष इसका हम समाकल ज्ञात कर रहे हैं। Y के स्थान पर इस फलन को लिखेंगे a x square plus b x plus c, x के सापेक्ष इसका समाकल। जब फलन जो है वो योग के रूप में या अंतर के रूप में होता है तो अलग-अलग विस्तार रूप में हम इसे लिख सकते हैं। इसका मतलब ये कि a x square d x plus ये बी एक्स डी एक्स इसका समाकल, फिर INTEGRATION c d x, इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। अब a जो है अचर राशि है तो ये बाहर आ जाएगा a और एक्स स्क्वायर डी एक्स, इसी प्रकार b ये भी अचर राशि है x d x और c ये भी अचर राशि है और ये INTEGRATION d x. चूंकि आपको पता है कि x का पावर n, इसका जो समाकल होता है ये होता है x का power n plus one upon n plus one where n is not equal to minus one. तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा, इसका जब समाकलन करेंगे तो मिलेगा x का power two plus one, two plus one three upon three plus b x का power one plus one two upon two plus c और यहाँ पर कांस्टेंट है वन, तो उसमें x का गुणा हो जाएगा x। तो इस तरीके से आपको मिल रहा है a by three x cube plus b by two x square plus c x, और यही इस दिए गए फलन का समाकलन है या समाकल है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न दिया गया है y equal to x square plus b x plus c upon x square. तो इसका समाकलन करने के लिए पहले हम इस पद को सरल कर लेते हैं, अर्थात a x square upon x square plus b x upon x square plus c upon x square. आगे जब इसे आप सरल करेंगे तो मिल जाएगा a plus b, b by x, तो इसे आप लिख सकते हैं x का पावर माइनस वन या फिर b upon x ही रहने दीजिए, plus c upon x square है तो x का पावर माइनस टू आप लिख सकते हैं। तो अल्टीमेटली y ये मिल चुका है। अब इसका समाकलन को हम लिखेंगे i equal to integration y d x equal to A plus b by x plus c into x square d x. समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा integration a into d x plus integration b by x d x plus integration sign c into x का power minus two d x. A जो है ये कांस्टेंट है, ये मिल जाएगा INTEGRATION डी एक्स प्लस यहाँ पर बी जो है ये कांस्टेंट है, आपको मिल जाएगा डी एक्स अपॉन एक्स या फिर one by x into d x plus c ये भी कांस्टेंट है, एक्स का power minus two d x. अब चूंकि आपको पता है कि one by x d x या वन बाई एक्स का समाकलन लॉग एक्स होता है और एक्स का पावर एन का जो समाकलन है ये होता है एक्स का power n plus one upon n plus one where n is not equal to minus one. यहाँ पर ये माइनस टू है, देखिए इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा ए एक्स प्लस बी, यहाँ से इस सूत्र से लॉग एक्स और प्लस सी एक्स का power minus two plus one, ये आपको मिल जाएगा माइनस वन और ये अपॉन माइनस वन। सरल करने पर आपको मिल जाएगा a x plus b into log x plus, और ये प्लस और ये माइनस है तो हम इसे माइनस साइन में चेंज कर देते हैं, सी इंटू एक्स का पावर माइनस वन, या फिर इसे आप लिख सकते हैं a x plus b into log x minus c upon x, और यही वह उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न दिया गया है x का पावर n प्लस एन का पावर x प्लस ई का पावर x प्लस x, इसका हमें समाकलन या समाकल करना है। तो चूंकि आपको पता है कि a का पावर x इसका जो समाकलन होता है ये हमें मिलता है a का power x upon log a base e, और x का पावर n का जो समाकलन है ये आपको मिलता है x का power n plus one upon n plus one where n is not equal to minus one, और e का पावर x का जो समाकलन है या आपको e का पावर x ही मिलता है। तो इसका INTEGRATION को हम लिखेंगे i integration y d x equal to x का पावर n प्लस एन का पावर x प्लस ई का power x plus x d x. योग के रूप में है, अलग-अलग लिख सकते हैं, x का power n d x plus integration n का power x d x plus integration e का power x d x plus integration x d x. आगे सॉल्व करेंगे सूत्र के अनुसार, ये जाएगा x का power n plus one upon n plus one. देखिए ये a का पावर x इस सूत्र में ए का पावर x इस सूत्र का हम उपयोग करेंगे इसके लिए। ए का पावर x अर्थात यहाँ पर है n का power x upon log a base e अर्थात log n base e plus e का पावर x का समाकलन आपको e का पावर x मिलेगा और x का समाकलन x का पावर टू अपॉन टू मिलेगा। तो यही वह मान है जो हमें ज्ञात करना था। कुछ और फलनों का समाकल ज्ञात करने के लिए आपको कुछ सूत्रों की आवश्यकता होगी। यदि फलन log x का पावर m के फॉर्म में हो तो m जो होता है वो सामने आ जाता है और ये आपको मिल जाता है log x इस तरीके से। ये एक सूत्र है। दूसरा, e का पावर में यदि log x हो और यहाँ पर भी बेस e हो तो ये दोनों कैंसिल हो जाते हैं और अल्टीमेटली आपको मिल जाता है x। इसके अलावा यदि log m into n हो तो ये आपको मिलता है log m plus log n, और यदि ये भाग के रूप में हो तो ये आपको मिलता है log m minus log n। तो इन चार सूत्रों का उपयोग करके आप और भी प्रश्नों को आगे सरल कर सकते हैं। अगला फलन दिया है one upon one minus cos two x. इस फलन का समाकल ज्ञात करने के पहले इसे हमें सरल करना होगा। तो जैसा कि आप सूत्र पढ़ चुके हैं कि cos two x equal to होता है two cos square x minus one. यहाँ पर जो एंगल होता है उसका हाफ एंगल यहाँ पर होता है। दूसरा सूत्र आपने पढ़ा है कि cos two x equal to one minus two sine square x. तो यदि इस फलन को हम पक्षांतर करके लेफ्ट में ले आए और इस फलन को पक्षांतर करके राइट में ले आए तो आपको मिल जाएगा two sine square x equal to one, one minus cos two x. तो देखिए ये one minus cos two x को हम लिख सकते हैं two into sine square x. तो इसको हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं, आप लिख पाएंगे y equal to one upon two sine square x. तो वन अपॉन टू ये तो कांस्टेंट है और one upon sine square x को आप लिख सकते हैं कोसेक स्क्वायर एक्स। अब इसका हम समाकलन ज्ञात कर सकते हैं। I integration y d x equal to integration sign one by two cosec square x d x. One by two ये बाहर आ जाएगा फंक्शन के बाहर, और कॉस स्क्वायर एक्स का जो समाकलन होता है ये होता है माइनस कॉट एक्स। तो आपको मिल जाएगा माइनस कॉट एक्स और प्लस सी लिख सकते हैं, जहां पर सी जो होता है ये समाकलन नियतांक होता है। तो ये मिल जाएगा minus cot x upon two plus c, जहां सी समाकल या समाकलन नियतांक है।
अगला फलन दिया गया है square root over one minus cos two x. तो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने ये सूत्र देखा है कि one minus cos two x equal to होता है टू साइन स्क्वायर एक्स। तो यहाँ पर जब इसको पुट कर देंगे तो आपको मिल जाएगा square root over two sine square x. Solve करने पर आपको मिल जाएगा root two into sine x. अब इसका समाकलन यदि हम आई लिखें तो integration y d x equal to integration sine root two sine x d x. Root two जो है ये कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा और साइन एक्स का समाकलन आपको मिल जाएगा रूट टू और साइन एक्स का समाकलन होता है माइनस कॉस एक्स, तो आपको मिल जाएगा minus root two cos x और प्लस सी आप लिखना चाहें लिख सकते हैं, जहां पर सी समाकल नियतांक है। अगला फलन दिया गया है one minus cos two x upon one plus cos two x. तो इसका सरल करने के पहले, इसका समाकलन ज्ञात करने के पहले आपको इसे सरल करना होगा। जैसा कि आपने देखा है कि cos two x equal to होता है two cos square x minus one और cos two x equal to one minus two sine square x. तो इस सूत्र में इसको हम लेफ्ट में पक्षांतर कर दें और इसको राइट में, तो आपको मिला था कि two sine square x equal to one minus cos two x. इसी प्रकार यहां से आपको ये मिला और इस सूत्र को यदि हम सरल करें, ये जो वन है इसको लेफ्ट में पक्षांतर कर देते तो मिल जाएगा one plus cos two x equal to two cos square x. इस सूत्र का और इस सूत्र का उपयोग हम यहाँ पर करते हैं तो y इक्वल टू आप लिख सकते हैं one plus cos two x, y equal to one minus cos two x, तो आप इसे लिख सकते हैं two sine square x upon one plus cos two x, इसको आप लिख सकते हैं two cos square x. Two और टू कैंसिल हो जाएगा, sine square x upon cos square x आपको मिल जाएगा टेन स्क्वायर एक्स। और टेन स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं होता है, चूंकि आपको पता है कि one plus Tan square x equal to होता है सेक स्क्वायर एक्स, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं tan square x equal to sec square x minus one. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा sec square x minus one, ये y इक्वल टू मिल चुका है। इसका यदि आपको समाकलन ज्ञात करना हो तो इसे हम लिखेंगे I integration y d x equal to integration sine x square integration sine से sec square x minus one then d x. ये मिल जाएगा sec square x d x फिर minus d x, sec square x का समाकल आपको मिल जाएगा टेन एक्स और इसका मिल जाएगा एक्स और प्लस सी, जहां सी समाकल नियतांक है। और यही वह उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगला फलन दिया गया है cos x into one upon sine square x plus sine x upon cos cube x, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। समाकलन ज्ञात करने के पहले इसे हम सरल कर लेते हैं और फिर जो छोटा पद हमें मिलेगा उसका हम समाकल ज्ञात करेंगे। तो आगे इसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको मिल जाएगा cos x upon sine square x plus cos x into sine x upon cos cube x. यहां से इसे आप लिख सकते हैं one upon sine x into cos x upon sine x plus ये कॉस एक्स और यहां से कॉस एक्स वाला पद कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली आपको मिलेगा वन अपॉन कॉस एक्स और फिर sine x upon cos x. One by sine x इसे आप लिख सकते हैं कोसेक एक्स और cos x upon sine x इसे आप लिख सकते हैं cot x plus one by cos x इसे लिखा जा सकता है सेक एक्स और sine x upon cos x इसे आप लिख सकते हैं टेन एक्स। तो ये हमें दिया गया फलन प्राप्त हो चुका है। अब इसका समाकल ज्ञात करने के लिए इसे हम लिख रहे हैं I integration y d x equal to integration sine cosec x cot x d x और फिर plus sec x tan x d x. Cosec x cot x का समाकल आपको मिल जाएगा माइनस कोसेक एक्स और सेक एक्स टेन एक्स का मिल जाएगा सेक एक्स और फिर प्लस सी, और यही उत्तर है जहां सी समाकल नियतांक है। देखिए सी का इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि आप किसी भी पद का यदि अवकलन करते हैं तो आपको शून्य प्राप्त होता है। तो इस पद में कोई कांस्टेंट या अचर राशि रहा होगा जिसका कि अवकलन करने के बाद वह शून्य हो चुका होगा, तो उस तो उसे निरूपित करने के लिए हम सी एक अचर राशि का उपयोग करते हैं या इसे समाकल नियतांक भी कहते हैं।